जय हिंद दोस्तों, my name is N D Dixit. आज आप जान जाएंगे कि आप कितनी इंग्लिश जानते हैं, आप कितना ट्रांसलेशन कर पाते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा क्योंकि आज बहुत ही सिलेक्टेड सेंटेंसेस हम आपके सामने लेकर के आए हैं ऑप्शंस के साथ में। आपको उनका सही आंसर देना है, कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि आपके कितने आंसर सही थे। आपको पता होना चाहिए कि आप कितनी इंग्लिश जानते हैं, कितनी हद तक ट्रांसलेट को सही कर पाते हैं, ट्रांसलेशन को सही कर पाते हैं। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट is, मान लो कि मरे हुए जी जाएं तो क्या होगा? क्वेश्चन बहुत अच्छा है, सेंटेंस बहुत अच्छा है। ऑप्शंस हैं, suppose the dead came back to life, what would happen? Option number two, supposing the dead man came back to life, what would happen? Option number three, suppose the dead man alive, what would happen? आप अपने आंसर्स को कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, बताइएगा कि आपके कितने सही थे। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा अगर जानना है कि आपकी हद कितनी है। आंसर होगा इसका नंबर वन। समझते हैं कैसे। Suppose the dead came back to life, what would happen? अगर आपके सामने सेंटेंस में सपोजिशन दे रखा है, असम्पशन दे रखा है या कोई कोरी कल्पना दे रखी है और उसके फुलफिल होने के बहुत कम चांस हैं, तो वहां पर सपोजिंग या सपोज वाला सेंटेंस वह भी और दूसरा क्लॉज वह भी, ये दोनों ही क्लॉज पास्ट में बनेंगे जैसा कि यहां सामने है। कॉन्सेप्ट है जब ऐसी कल्पना या ऐसा टेंस हो जिसमें एक सपोजिशन या कल्पना बात हो रही हो, कल्पना की बात हो रही हो, तो वहां पर इस तरीके से कॉन्सेप्ट यूज किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मान लो आज रात वर्षा हो तो क्या करोगे? मान लो आज रात वर्षा हो तो क्या करोगे? Options are, supposing it rains tonight, what will you do? Supposing it rain tonight, what would you do? Option number three, suppose it rains tonight, what would you do? यहां पर अगर हम आंसर देखें तो ये हमारा बिल्कुल गलत है ऑप्शन नंबर थ्री, क्योंकि पहला क्लॉज यूज हुआ है सिंपल प्रेजेंट में और दूसरा क्लॉज यूज हुआ है वुड की वजह से पास्ट में। अगर हम ऑप्शन टू को देखें तो सपोजिंग it rain tonight, यहां पर रेन यूज हुआ है, what would you do, ये सही हो सकता है। अगर फर्स्ट को देखें तो supposing it rains tonight, what will you do, यहां पर भी सपोजिशन, असम्पशन या फिर कह सकते हैं कल्पना हो रही है, लेकिन अगर विश फुलफिल होने के चांसेस होते हैं तो वहां पर सपोजिंग या सपोज वाला क्लॉज सिंपल प्रेजेंट में और दूसरा क्लॉज हमारा सिंपल फ्यूचर में बनेगा। दोबारा से सुनिए, अगर विश बिल्कुल भी फुलफिल नहीं होने के चांस हैं तो वहां पर दोनों ही क्लॉज पास्ट में बनेंगे, सपोजिंग वाला भी और दूसरा क्लॉज भी। और अगर विश फुलफिल कहीं हद तक हो सकती है तो वहां पर हमारा सपोजिंग या सपोज वाला क्लॉज बनेगा सिंपल प्रेजेंट में एंड सेकंड क्लॉज बनेगा सिंपल फ्यूचर में। आंसर होगा supposing it rains tonight, what will you do, यानी कि वन। आंसर हमारे सामने है, कॉन्सेप्ट भी हमारे सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Question number three, वे कितना भी चिल्लाएं मैं उनकी बात नहीं सुनूंगा। अक्सर करके ये सेंटेंस हम बोलते हैं कि वो कितना भी कहें मैं नहीं जाऊंगा, वे कितना भी चिल्लाएं मैं उनकी बात नहीं सुनूंगा। चलिए ऑप्शंस देखते हैं। Option number first, however cry they may be, I won't listen to them. Option number two, cry as they will, I won't listen to them. Option number three, however they cry, I won't listen to them. यहां पर आपका आंसर होगा cry as they will, I won't listen to them. वे कितना भी चिल्लाएं, वे कितना भी कहें, इस तरीके के सेंटेंस को हम बनाते हैं cry as they will, say as he will. वह कितना भी कहे, वह कितना भी चिल्लाए। Cry as they will, I won't listen to them. Next question, अब कोशिश करना बेकार है। अब कोशिश करना बेकार है, it's no use trying now. Second, it's no good trying now. Third is trying is useless. Informal way में हम बोल सकते हैं ट्राइंग is useless now, लेकिन हमारे आंसर्स होंगे इसमें वन एंड टू, यानी कि दोनों ही सही। अब कोशिश करना बेकार है, it's no use trying now, it's no good trying now. ये हम जब infinitive, participles, gerund and bare infinitive पढ़ते हैं तब ये कॉन्सेप्ट वहां बताया जाता है, याद रखिएगा, it's no use trying now. Next question है, कुछ तो कमाई कम, कुछ महंगाई के कारण लोग कष्ट में हैं। कुछ तो कमाई कम हो रही है, कुछ महंगाई है, इस वजह से लोग परेशानी में हैं। ऑप्शंस हैं some with low salary and some with dearness, people are in trouble. Option number two, because low salary and dearness, people are in trouble. Option number three, what with low salary and what with dearness, people are in trouble. इसका आंसर होगा थर्ड, यानी कि कुछ तो कमाई कम, कुछ महंगाई के कारण लोग कष्ट में हैं। What with low salary and what with dearness, people are in trouble. इस तरीके के सेंटेंस को हम what with से यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह मुझे याद करे ना करे मैं उसे कभी भुला नहीं सकता। वो मुझे इनवाइट करे ना करे मैं तो उसको इनवाइट करूंगा। इस तरीके के सेंटेंस कैसे बनते हैं, लेकिन आप खुद को चेक कीजिए। Whether she remembers me or not, I can never forget her. Whether she do not remember me, I can never forget her. Even she does not remember me, I can never forget her. ये तो गलत हो ही गया क्योंकि she के साथ do not use नहीं होगा। Even she does not remember me, I can never forget her, या whether she remembers me or not. तो आंसर होगा one. Whether she remembers me or not, I can never forget her. Next question, यहां से बस स्टॉप कितनी दूर है? अक्सर करके हम पूछते हैं। Options are how far is it to the bus stop, what's the distance of the bus stop from here, how far the bus stop. आपका आंसर होगा one, how far is it to the bus stop. आपको सही इस तरीके से बोलना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जिस प्रकार पक्षी आकाश में उड़ते हैं उसी प्रकार आदमी आज हवा में उड़ता है। ये अक्सर करके बोला जाता है कि जैसे आजकल पक्षी आकाश में उड़ते हैं, जिस तरीके से पक्षी आकाश में उड़ते हैं, आदमी भी ऐसे ही उड़ता है। Just as birds fly in the sky, in the same way man today fly in the air. Second option, like birds fly in the sky, in the same way man today flies in the air. Third option, like as birds fly in the sky and same man today flies in the air. इसका आंसर होगा वन। जिस प्रकार पक्षी आकाश में उड़ते हैं उसी प्रकार आदमी भी आकाश में उड़ता है, हवा में उड़ता है, हवा में उड़ रहा है। Just as birds fly in the sky, in the same way man today flies in the air. Just as और इन the same way, ये कॉन्सेप्ट साथ में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक एक करके बोलो। अक्सर करके हम बोलते हैं एक एक करके बोलो, लेकिन हम जल्दीबाजी में कह जाते हैं तीन तरीके से। Speak one by one, speak one after one, speak one at a time. One by one and one after one ये दोनों ही गलत हैं। वन बाय वन और वन आफ्टर वन हम तब यूज करते हैं जब ये करके कहा जाए एक एक करके सब उठ करके चले गए या एक एक करके सभी लोग आ गए। तो एक एक करके का मतलब है एक के बाद एक आया, लेकिन speak one at a time इसका सही आंसर होगा। हम बोल देते हैं speak one by one, speak one after one, but speak one at a time will be your answer. Option number three is correct, speak one at a time. And last question, दुश्मन तो दुश्मन, मित्रों ने भी मेरी मदद नहीं की। दुश्मन तो दुश्मन, मित्रों ने भी मेरी मदद नहीं की। Not to speak of enemies, even friends did not help me. First option. Second option, let alone enemies, even friends did not help me. And third option, the enemy is the enemy, friends also did not help me. यहां पर आपके आंसर्स होंगे वन एंड टू। आप इन दोनों तरीके से सेंटेंस को बना सकते हैं। Not to speak of enemies, even friends did not help me, let alone enemies, even friends did not help me. ये थे आपके दस ट्रांसलेशन। यहां से आपने खुद को चेक किया होगा। आप प्लीज ऑनेस्ट रहिएगा और बताइएगा कि आपके कितने आंसर सही थे। अब आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, इसको शेयर कर सकते हैं दोस्तों के साथ में और मुझे सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि टाइम तो बहुत लगता है। Thank you very much. आपको वीडियो पसंद आया होगा। जय हिंद, जय भारत।